Hello student and welcome back to my YouTube channel The Biology Academy. I am Dr.Rohit Pratap Singh, your biology faculty for class 11th, 12th and NEET examination. तो पिछले lecture में हमने बात की थी सेल वॉल के बारे में। उम्मीद है आपको सेल वॉल अच्छे से समझ में आया होगा और कंप्लीट भी हो गया होगा। आज के lecture में हम लोग बात करने वाले हैं डिफरेंट डिफरेंट सेल ऑर्गेनल्स के बारे में। और सेल ऑर्गेनल्स को पढ़ने से पहले हमारी एनसीईआरटी में एक टॉपिक है बेटा, endomembrane system. अब ये endomembrane system हालांकि है तो छोटा सा टॉपिक, लेकिन कई बार NEET में पूछा गया है और बेसिकली इसका एग्जाम्पल पूछे गए हैं कि endomembrane system में क्या-क्या एग्जाम्पल आते हैं। अब उन एग्जाम्पल को पढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए कि endomembrane system है क्या। तो इसको समझते हैं एक बहुत ही ड्रामेटिक तरीके से। आजकल लॉकडाउन का समय है और आपने देखा होगा कि लॉकडाउन में आपके आस पड़ोस बहुत सारे घर बन रहे हैं, ठीक है ना, या आपका भी कभी घर बना हो तो आपने देखा है कि ब्रिक्स आती हैं, ईंटें आती हैं ट्रॉली में, ठीक है ना, ट्रॉली में ईंटें आती हैं और देखा होगा आपने कि तीन चार लोग उस ट्रॉली पे बैठ के आते हैं। अब क्या काम करते हैं वो, एक बंदा, एक आदमी, एक मजदूर उस ट्रॉली के ऊपर खड़ा होता है, ठीक है ना, और ब्रिक को उठा के, दो ब्रिक्स को उठा के दूसरे वाले मजदूर को देता है जो ट्रॉली के नीचे खड़ा है उसे रिसीव करने के लिए। दूसरा वाला मजदूर तीसरे वाले मजदूर को ट्रांसफर करता है और वो जहां पे ब्रिक लगानी है वहां पे ब्रिक लगाता है। इन तीनों ने मिलके, इन तीनों ने मिलके एक सिस्टम जनरेट किया है जिसमें से एक मजदूर ईंट को उठा रहा है ट्राली से, दूसरा मजदूर ईंट को पकड़ रहा है और तीसरा मजदूर ईंट को लगा रहा है। इसी तरह से कुछ सेल ऑर्गेनल्स जिनके फंक्शन अलग-अलग हैं, जिनके साइज और शेप भी अलग-अलग हैं, लेकिन इनके जो वर्क है, इनका जो काम है, इनके जो फंक्शंस हैं वो आपस में कोऑर्डिनेटेड हैं, आपस में कोऑर्डिनेटेड हैं। तो ऐसे सेल ऑर्गेनल्स का एक ग्रुप जिनके फंक्शंस आपस में कोऑर्डिनेटेड हों उसको हम बोलते हैं endomembrane system. और ये एंडोमेम्ब्रेन्स में क्यों वर्ड आया बेटा? क्योंकि ऐसे सेल ऑर्गेनल बेटा मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनल हैं और उसमें कैसी मेम्ब्रेन है? सिर्फ सिंगल मेम्ब्रेन है। तो आइए पढ़ के देखते हैं हम लोग। Each of the membranous cell organelle is distinct in terms of its structure and function. Many of these are considered together as an endomembrane system. तो देखिए बेटा, जो बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स हैं, जो मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनल हैं, वो आपस में अलग-अलग हैं शेप साइज में भी और उनके फंक्शंस भी अलग-अलग हैं, लेकिन उनमें से भी कुछ को हम कंसीडर करते हैं एज endomembranous system क्योंकि देयर फंक्शंस आर कोऑर्डिनेटेड। उनके जो फंक्शन है बेटा वो आपस में कोऑर्डिनेटेड हैं, उनके जो फंक्शन है वो आपस में कोऑर्डिनेटेड हैं और उनको हम बोलते हैं endomembrane system. अब इस endomembrane system में बेटा क्या-क्या आता है? Endoplasmic reticulum, गोल्जी कॉम्प्लेक्स, लाइसोसोम और वैक्यूल। इजली याद करने के लिए समझिए E R G L V, ठीक है ना, इसको इस तरीके से याद कर लीजिए E R G L V। तो ये E R G L V जो है endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome और वैक्यूल, ये सारों इस इन सबको हम कंसीडर करते हैं बेटा endomembrane system. बहुत बार NEET में पूछा गया है व्हाट इज endomembrane system या what are the example of endomembrane system. तो endomembrane system के बेटा एग्जाम्पल हैं endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome and vacuole. अब इसी endomembrane system के हिसाब से ही हम एक एक सेल ऑर्गेनल को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं और सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे endoplasmic reticulum को। तो आइए हम लोग डिस्कस करने वाले हैं endoplasmic reticulum के बारे में। बेटा वैसे तो हम लोग सोचते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लास्टिड बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ सालों से ऐसा देखा गया है कि endoplasmic reticulum और गोल्जी कॉम्प्लेक्स से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो आइए देखते हैं हम लोग endoplasmic reticulum discovered by Porter, Cloud and Fullam in 1945। जो बेटा endoplasmic reticulum है उसको डिस्कवर किया था तीन साइंटिस्ट ने मिलकर, Porter, Cloud and Fullam in 1945। यहां पे देखिए बेटा, जो टर्म है, जो टर्म है endoplasmic reticulum वो दिया था बेटा पोर्टर ने, ठीक है ना। जो टर्म endoplasmic reticulum है वो किसने दिया था? पोर्टर ने दिया था। फिर आगे देखते हैं कुछ जनरल चीजें। It is complex single membrane system in the cytoplasm of eukaryote. बेटा ये कॉम्प्लेक्स सिंगल मेम्ब्रेन सिस्टम है साइटोप्लाज्म ऑफ यूकैरियोट्स के अंदर, ठीक है ना। Endoplasmic reticulum is absent in, कहां कहां बेटा ये एब्सेंट होता है endoplasmic reticulum? प्रोकैरियोट्स में। आप जानते हैं कि प्रोकैरियोट्स में ज्यादातर membrane bound cell organelles absent होते हैं, तो endoplasmic reticulum भी एब्सेंट होता है, कोई बड़ी बात नहीं है। यहां देखिए mature RBC of mammals, mature RBC of mammals में भी endoplasmic reticulum एब्सेंट होता है। साथ ही साथ बेटा जर्मिनल सेल्स में भी endoplasmic reticulum एब्सेंट होता है। Endoplasmic reticulum is extends from nuclear membrane. आप देखिए बेटा यहां पे एक आइडिया ले लेते हैं, जैसे ये न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस है और आप जानते हैं कि nuclear, nucleus double membrane bound होता है और जो उसकी मेम्ब्रेन्स होती हैं बेटा वो डिसकंटिन्यू होती हैं। कैसी होती हैं? डिसकंटिन्यू होती है, न्यूक्लियर पोर होते हैं। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से बेटा आउटर मेम्ब्रेन से एक ट्यूब निकलती है और उस ट्यूब्स के आगे फॉर्मेशन होता है endoplasmic reticulum का, ठीक है ना। ट्यूब के आगे फॉर्मेशन होता है endoplasmic reticulum का। तो endoplasmic reticulum is extend from nuclear membrane, यानी कि endoplasmic reticulum नाम का जो सेल ऑर्गेनल है बेटा वो निकला है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से। It divides cytoplasm plasm into two compartments. अब देखो बेटा, बहुत सिंपल सी चीज है, ये एनसीईआरटी में भी मेंशन है आपके। जैसे मान लीजिए एक सेल है, ये एक सेल है और इस सेल में बेटा बहुत सारा साइटोप्लाज्म भरा है, है ना। ये सेल है और सेल में बहुत सारा साइटोप्लाज्म भरा है। अब देखो बेटा, इस endoplasmic reticulum के अंदर एक स्पेस है और इस endoplasmic reticulum के बाहर एक स्पेस है। जैसे मान लीजिए कि ये हमारी उंगलियां हैं और इन उंगलियों को हम पानी में डाल दें तो इन उंगलियों के अंदर एक बेटा स्पेस है और यहाँ पे बीच में पानी आ जाएगा तो वो एक स्पेस है। तो जो ये वाला स्पेस है जहां पे साइटोप्लाज्म होता है उस स्पेस को बोलते हैं बेटा एक्स्ट्रा ल्यूमिनल स्पेस। जो स्पेस में साइटोप्लाज्म होता है उसको बोलते हैं एक्स्ट्रा ल्यूमिनल स्पेस। और जो स्पेस बेटा बीच में होता है, बिटवीन सिस्टर्नी होता है, उसको हम बोलते हैं ल्यूमिनल स्पेस या फिर ल्यूमिन। तो आप समझ गए बेटा, जो endoplasmic reticulum है वो साइटोप्लाज्म को दो पार्ट्स में डिवाइड करता है, एक तो होता है बेटा एक्स्ट्रा ल्यूमिनल और एक होता है ल्यूमिनल। आगे की बातें डिस्कस करते हैं इसमें। तो बेटा आगे की बात हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और यहाँ पे बात होने वाली है elements of endoplasmic reticulum. जो endoplasmic reticulum है उसमें बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं और वो कौन-कौन से होते हैं बेटा? सिस्टर्नी, वेसिकल एंड ट्यूब्यूल्स। एक एक करके हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सिस्टर्नी की। आप जानते हैं कि ये फ्लैटेंट स्ट्रक्चर होते हैं जो कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से अराइज होते हैं, formed by, formed by blebbing of nuclear membrane, ठीक है ना। क्या मतलब है बेटा इसका? आप जानते हैं कि ये न्यूक्लियस है, अभी मैंने आपसे बात की है, न्यूक्लियस है, double membrane bound cell organelle होता है न्यूक्लियस। इसका जो आउटर मेम्ब्रेन है उससे एक बड का फॉर्मेशन होता है और उस बड से बेटा, उस बड से फॉर्मेशन होता है endoplasmic reticulum के सिस्टर्नी वाले एलिमेंट का। endoplasmic reticulum के सिस्टर्नी वाले एलिमेंट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है ना। तो formed by blebbing of nuclear membrane, it is flat structure, आप सभी लोग जानते हैं। जो सिस्टर्नी है बेटा, आप दिख रहा है आपको फ्लैट स्ट्रक्चर है, हैविंग डायमीटर 40 टू 50 माइक्रोमीटर, ठीक है ना। इसका सबसे छोटा डायमीटर, सबसे कम डायमीटर होता है और डायमीटर होता है 40 टू 50 माइक्रोमीटर।
They arrange in parallel stalks, ये बेटा पैरेलल अरेंज होते हैं। It is also called ergastoplasmic sac. बेटा एर्गेस्टोप्लाज्मिक सैक क्यों बोला? एर्गेस्टोप्लाज्मिक सैक इसलिए हमने बोला क्योंकि ये ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर्स का फॉर्मेशन करता है, ठीक है ना, ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करता है ये सिस्टर्नी, इसलिए इसको हम बोल सकते हैं ergastoplasmic sac. Ribosome attach on endoplasmic reticulum, ठीक है ना। आप जानते हैं कि जो सिस्टर्नी वाला पार्ट है उसके ऊपर राइबोसोम का अरेंजमेंट होता है। ये सब क्या है बेटा? राइबोसोम्स हैं, ये राइबोसोम्स हैं, ठीक है ना। राइबोसोम्स का अरेंजमेंट होता है किसके बेटा? सिस्टर्नी के ऊपर। और ये जो राइबोसोम है बेटा ये अटैच होते हैं राइबोफोरिन प्रोटीन से, ठीक है ना। जो अटैचमेंट होता है endoplasmic reticulum के सिस्टर्नी वाले पार्ट पे राइबोसोम का, वो बेटा एक प्रोटीन होती है, उससे अरेंजमेंट, उसके हेल्प से अरेंजमेंट अटैचमेंट होता है, जिसको हम बोलते हैं राइबोफोरिन प्रोटीन। आगे हम लोग देखते हैं बेटा vesicles. It is closer to cisternae, it is closer to cisternae. आप देख रहे हैं ये बेटा सिस्टर्नी है और इसके पास में यहां पे क्या अरेंज है? वेसिकल। अगर आपसे पूछा जाए कि सिस्टर्नी कहां पे लोकेटेड है तो आप क्या बोलोगे? It is closer to nucleus. तो यहां पे वेसिकल बेटा क्लोज है सिस्टर्नी के, having diameter 25 to 500 micrometre. They having ribosomes. Cisternae की तरह ही वेसिकल में भी राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं और वो प्रोटीन से अटैच होते हैं। They are most abundant in pancreatic cell. बेटा जहां जहां endoplasmic reticulum है वहां वहां पे, अ, सिस्टर्नी भी प्रेजेंट होगा और वेसिकल भी प्रेजेंट होगा, लेकिन वेसिकल्स का नंबर बढ़ जाता है in the case of pancreatic cells. आगे के स्ट्रक्चर की हम लोग बात करते हैं। तो नेक्स्ट है बेटा tubules. The tubules are more diverse in shape than cisternae and vesicle. जो बेटा ट्यूब्यूल है वो ज्यादा डाइवर्स हैं शेप में, बहुत ज्यादा शेप्स होते हैं सिस्टर्नी और वेसिकल के अपेक्षा। They are smooth. बेटा यहां पे जो टर्म यूज हुआ है स्मूथ, इसका मतलब यह है कि जो ट्यूब्यूल्स होते हैं उसमें राइबोसोम्स एब्सेंट होते हैं। राइबोसोम बेटा क्या होते हैं? राइबोसोम एब्सेंट होते हैं, ठीक है ना। They are smooth and branched having diameter 50 to 100 micrometer. इनमें राइबोसोम एब्सेंट है, ये ब्रांच्ड हैं और इनका जो बेटा डायमीटर है वो है 50 टू 100 माइक्रोमीटर। अब एक बात समझिए, कि जो सिस्टर्नी और वेसिकल है वो अनब्रांच होती हैं। ट्यूब्यूल एक ऐसा एलिमेंट है endoplasmic reticulum में जो ब्रांच होता है। They occur in cells that synthesize steroids like cholesterol and glycerides, ठीक है ना। ये उन सेल्स में पाई जाती हैं जो बेटे, बेसिकली बेटा स्टेरॉइड्स को प्रोड्यूस करती हैं, जैसे कोलेस्ट्रॉल और glycerides. They are closer to plasma membrane. हमने बात की कि जो सिस्टर्नी है बेटा वो न्यूक्लियस के पास में है, जो बेटा, अ, वेसिकल्स हैं वो सिस्टर्नी के पास में है। इसी तरह से जो ट्यूब्यूल होती है बेटा वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास में प्रेजेंट होती है। तो आज हमने इंट्रोडक्टरी पार्ट खत्म किया है endoplasmic reticulum का, आपको endomembranesystem के बारे में बताया है। अगले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे structure of endoplasmic reticulum and functions of endoplasmic reticulum. तब तक के लिए stay safe and stay healthy. जय हिंद।